Friends, once again you are welcome to Mission Air Force. तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में यहाँ पे बात करने वाले हैं, देखिए रिजल्ट डेट के बारे में तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ एक्सपेक्टेड कट ऑफ वाले वीडियो में। यदि आपने नहीं देखा है तो आई बटन में वीडियो दे दूंगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ वहाँ पे मैंने बताई थी। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, आने वाली है या फिर नहीं आएगी, और यदि आएगी तो कब तक आ सकती है नेक्स्ट वैकेंसी, और आपको यहाँ पे किस प्रकार से जो नेक्स्ट वैकेंसी है उसको प्रिपेयर करना चाहिए। तो देखिए, कुछ लोग हो सकता है आपको बोल रहे हो कि जुलाई में यहाँ पे आपकी नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली है, हो सकता है उनकी बात सही भी हो, लेकिन यहाँ पे मैं जो अपना ओपिनियन है वो आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो देखिए, अभी आपका एग्ज़ाम हुआ है इनटेक एक 2022 के लिए, और हमेशा Airforce क्या करता है कि इसके साथ साथ कुछ रिलीज करवाता है ताकि वो जो वैकेंसीज हैं उनको कवर अप कर सके। तो लास्ट बार भी इसने यहाँ पे Airforce ने रिलीज करवाई थी और इस बार रिलीज का कोई नोटिफिकेशन नहीं है, इसीलिए इसे यहाँ पे अनुमान लगाया जा रहा है सभी के द्वारा कि इस बार रैली ना आके क्या होगा, आपका यहाँ पे जो एग्ज़ाम है, ऑनलाइन स्टार एग्ज़ाम है, वो आपका होने वाला है। स्टार एग्ज़ाम, काफ़ी स्टूडेंट्स तो इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि सर इसका नाम स्टार एग्ज़ाम क्यों है। तो देखिए, scheduled test for airman recruitment, ये इसलिए इसका नाम स्टार एग्ज़ाम है, scheduled test for airman recruitment. तो भाई रिक्रूटमेंट की जो स्पेलिंग है वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे, मुझे बताना, देखते हैं किन किन दोस्तों को यहाँ पे रिक्रूटमेंट की स्पेलिंग आती है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए, मैं बात करता हूँ यहाँ पे आपकी एग्ज़ाम की। तो जो नेक्स्ट वैकेंसी है उसके भाई आने के जो चांसेज हैं आपके, इसका जो रिजल्ट है उसके बाद है। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले बहुत ही कम चांस है, हो सकता है आ भी जाए, लेकिन इसका जो रिजल्ट है वो प्रिपेयर करेंगे और वो रिजल्ट आपका 15 अगस्त के लगभग आ जाएगा। तो 15 अगस्त के बाद चांसेज हैं कि आपकी नेक्स्ट वैकेंसी आ जाए, नोटिफिकेशन उसके फॉर्म फिल करवा लिया जाए और नवंबर तक आपका एग्जाम नेक्स्ट वैकेंसी का हो जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो देखिए, यदि आपका भाई वाई ग्रुप में मैं बता दूं 32 से नीचे स्कोर है तो आप भाई नेक्स्ट जो वैकेंसी है पूरी तरह से पूरा जी जान लगा के, यानी विद हार्ट एंड सोल अपनी जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर दीजिए। और यदि आपके अच्छे खासे नंबर बन रहे हैं 32, 33, 34, 35 या फिर 40, 45 तक, तो आप भाई फेज सेकंड प्रिपेयर कीजिए, नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ अभी ध्यान मत दीजिए। यदि नेक्स्ट वैकेंसी आती भी है और नवंबर में एग्ज़ाम होता भी है तो भी आपके पास इसका फेज सेकंड देने के बाद इतना टाइम बचेगा कि आप प्रिपेयर कर सकते हो एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि आपने ऑलरेडी एग्ज़ाम क्रैक किया है। पास करो करोगे आप एग्ज़ाम, अच्छा एग्ज़ाम आपका गया होगा तभी स्कोर अच्छा होगा।
तो आप यहाँ पे वो भी कर सकते हो। तो बस यही है कि जिन दोस्तों को लग रहा है कि मैं नहीं हो पाएगा, इसमें बत्तीस से कम नंबर बन रहे हैं, वो बस जो नेक्स्ट वैकेंसी है नवंबर में आएगी या फिर मार्च में आएगी, लेकिन वैकेंसी तो आने ही वाली है, ये तो श्योर है। तो उसी की प्रिपरेशन में लग जाइए बिना किसी यहाँ पे डाउट के। और जो एमआर की वैकेंसी आई है, यदि आप इंटरेस्टेड हो तो एमआर इस बार क्या है कि नेवी एमआर में जो आपका फीस है वो बिल्कुल भी नहीं है, जीरो रुपये फीस है सभी वर्ग के लिए, जितने भी कैटेगरी है जनरल ओबीसी सभी के लिए जीरो रुपये फीस है। तो यदि आप इंटरेस्टेड हो नेवी एमआर में तो एमआर में एप्लीकेशन लगा सकते हो। तो नेवी के लिए भी आपके यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है इस टाइम पे। और कोस्ट गार्ड का तो जा चुका है। और जो एसएससी जीडी है, हाँ एसएससी जो जीडी है आपका, इसके लिए भी मैं बोलूँगा क्योंकि ये भी यहाँ पे पैरामिलिट्री फोर्स है और आपके डिफेंस से रिलेटेड है, सेक्टर है, तो बहुत ही अच्छा रहेगा एसएससी जीडी। तो एसएससी जीडी भाई एग्ज़ाम फॉर्म ज़रूर भरना और एग्ज़ाम भी देना। एसएससी जीडी में काफ़ी यहाँ पे वैकेंसीज हैं, पच्चीस हज़ार लगभग, तो आपके काफ़ी चांसेज बनेंगे इसमें यहाँ पे। तो बैकअप प्लान भी आपके पास होना चाहिए यदि एयरफोर्स में किसी भी कारणवश, भगवान ना करे, लेकिन किसी भी कारणवश यदि किसी भी स्टेज पे डिस्क्वालीफाई होना पड़ता है तो आपके पास यहाँ पे क्या रहेगा, बैकअप रहेगा एसएससी जीडी का या फिर एमआर किसी भी अदर एग्जाम का। तो एसएससी जीडी में यदि प्रेफरेंस की बात करूँ तो सबसे पहले आप यहाँ पे लगा सकते हो क्या, सीआईएसएफ लगा सकते हो, यदि आपको आईटीबीपी लगा सकते हो, एसएसबी लगा सकते हो। ये भाई बहुत ही अच्छी यहाँ पे जॉब बता रहा हूँ मैं, जो कि यहाँ पे आपको अच्छी रेपुटेशन के साथ साथ थोड़ा सा फ्री टाइम भी मिल जाता है यहाँ पे। और इसी के अलावा यदि आप ड्यूटर बॉर्डर पे ड्यूटी करने की यहाँ पे जज्बा रखते हो तो बीएसएफ आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। तो ठीक है, इसी प्रकार से यहाँ पे भाई जो अपनी प्रिपरेशन है उसको जारी रखिए। और यदि आप फेज सेकंड के लिए भी कोई किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। बस यही है कि वैकेंसी का भी श्योर नहीं है, कोई भी ये पक्का आपको नहीं बता सकता कि वैकेंसी कब आएगी, लेकिन काफ़ी डाउट आ रहे थे व्हाट्सएप पे लगातार भी जो है मैसेजेज भी आ रहे थे पर्सनली भी, इसीलिए मैंने यहाँ पे वीडियो में बताया कि वैकेंसी आएगी तो आपकी पंद्रह अगस्त के आसपास आपको पता लग जाएगा। यदि नहीं आती है तो फिर आपकी मार्च में होने वाली है, इसी में वैकेंसीज वो इंक्रीज कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, यदि आप भाई चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एयरफोर्स से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और स्टडी वीडियोज़ के लिए।